नमस्कार फ्रेंड्स, वीरवार को बिना व्रत किए ही आप यदि पांच काम करते हैं तो अपने जीवन की बहुत सारी परेशानियों से छुटकारा पा सकते हैं। तो आज हम आपको चलिए कर कर दिखाते हैं हम क्या-क्या पांच कार्य करें और कौन से पांच कार्य हमें बिल्कुल भी नहीं करने हैं। तो सबसे पहले फ्रेंड्स, चाहे आप वीरवार के दिन व्रत करें या ना करें, लेकिन वीरवार के दिन आपको पीले वस्त्र धारण करने बहुत ही शुभ होता है। आप पीले रंग की साड़ी पहन लीजिए, पीले रंग का सूट पहन लीजिए, पीले वस्त्र आप वीरवार के दिन अवश्य ही पहनें। पीली साड़ी पहन सकते हैं, पीला सूट पहन सकते हैं, पीला आप कुछ भी स्वेटर वगैरह भी पहन सकते हैं। तो वीरवार के दिन आप पीले वस्त्र अवश्य ही धारण करें। इससे भी गुरु महाराज का पूरा आशीर्वाद मिलता है और गुरु बृहस्पतिवार प्रसन्न होते हैं और आप पर बहुत कृपा प्राप्त कराएंगे, बहुत कृपा आपको प्रदान कराते हैं। तो वीरवार के दिन आप पीली साड़ी, सूट, वस्त्र कुछ भी पहने, लेकिन पीले रंग के वस्त्र वीरवार के दिन अवश्य ही धारण करें। ये मैं पीली साड़ी आपके साथ शेयर कर रही हूँ। ये पीली साड़ी मैं हर बृहस्पतिवार को पहन लेती हूँ, कई बार सूट भी पहन लेती हूँ पीला। आपके पास जो भी है, बिना व्रत किए ही आप पीले वस्त्र वीरवार को अवश्य ही पहनें। पीले वस्त्र पहनना वीरवार के दिन बहुत ही शुभ होता है। उसमें प्रिंट वगैरह कुछ हो कोई बात नहीं, लेकिन पीला रंग उसके अंदर अवश्य ही होना चाहिए। साथ ही आप पीले रंग की बैंगल्स भी पहन सकते हैं, पीले रंग का कड़ा भी पहन सकते हैं। उसके बाद सेकंड काम आप कर सकते हैं फ्रेंड्स, गुरुवार के दिन आप गुरु महाराज को, बृहस्पति महाराज को पीला आप तिलक लगाएं। वैसे तो हर रोज़ में हम सिंदूर का, चावल का तिलक यूज़ करते हैं, लेकिन वीरवार वाले दिन पीले रंग का तिलक लगाना भगवान को बहुत ही शुभ होता है। पीला आप चंदन ले लीजिए, पीली हल्दी ले लीजिए। मैं रेगुलर पीली हल्दी ही यूज़ करती हूँ, तो आप पीली हल्दी, क्योंकि हमारी किचन में बहुत आसानी से मिल जाती है, आप पीली हल्दी का भगवान जी को इस दिन तिलक लगाएं, बहुत ही शुभ होता है। पीली रंग की वस्तुओं का प्रयोग करना, भगवान को पीले रंग का तिलक लगाना, खुद भी हल्का सा पीली हल्दी का तिलक लगा लीजिए। लेडीज़ पीले रंग की बिंदी लगा लीजिए और साथ में हल्दी का तिलक लगाना बहुत ही शुभ होता है। भगवान जी को इस दिन आप कुमकुम की जगह पीली हल्दी का ही तिलक लगाएं। तीसरा काम कर सकते हैं फ्रेंड्स, हम इस दिन एक जल का लोटा भर लीजिए। जल के लोटे के अंदर आप थोड़ी सी हल्दी, चुटकी भर हल्दी डाल दीजिए और एक फूल या कोई भी पत्ता ले लीजिए और फूल को डिप करके इसके छींटे आप सारे घर में हल्के हल्के से लगाएं। इससे भी नेगेटिव एनर्जी दूर होती है, गुरु महाराज जी का पूरा आशीर्वाद मिलता है और अपनी कृपा भगवान बनाए रखते हैं। तो आप पीले फूल से, पीले जल से, हल्दी मिले जल से पूरे घर में छिड़काव कर दीजिए। इससे भी माँ लक्ष्मी जी का घर पर वास होता है, गुरु महाराज जी का पूरा आशीर्वाद मिलता है। हैं एक बर्तन के अंदर पात्र में आप ये चार चीज़ें ले लीजिए, हल्दी, मुनक्का या किशमिश ले सकते हैं, गुड़ ले लीजिए और चने की दाल। इन चारों चीज़ों का भोग आपको भगवान जी को लगाना है। हल्दी का तिलक करना है, गुड़ या चने की दाल का या फिर मुनक्का या किशमिश और चने की दाल का, इनमें से जो भी आपके पास दो चीज़ें अवेलेबल हैं वो भगवान जी को भोग में आप अवश्य ही लगाएं। यदि आपके गमले में केले का पेड़ लगा हुआ है तो आपने हल्दी में, देखिए मैं लोटे के जल में हल्दी तो मिला ही चुकी हूँ, थोड़ी सी हल्दी और मिला देते हैं हम। साथ में थोड़ी सी चने की दाल डाल दीजिए और थोड़ा सा गुड़ तोड़कर डा-, डाल दीजिए और एक मुनक्का या किशमिश। इस जल से आप अपने घर में यदि केले का पेड़ है तो उसमें दे दीजिए, नहीं तो यदि तुलसी का पौधा है तो आप तुलसी जी में भी दे सकते हैं। मेरे घर में केले का वृक्ष नहीं लगा हुआ तो मैं ये वाला जल तुलसी के पौधे में दे देती हूँ। चाहे यदि आपके घर के आसपास कहीं पर भी केले का वृक्ष है तो आप इस जल को उसमें दे दीजिए। इससे भी गुरु ग्रह आपके स्ट्रोंग होते हैं, घर में खुशियाँ आती हैं, पति के साथ रिश्ता हमारा मजबूत होता है। परिवार की भलाई के लिए ये कुछ काम आप बिना व्रत किए भी करें, इससे बहुत ही शुभ फलों की प्राप्ति होती है। तो मित्रों, इस भोग को भगवान जी को लगाकर आप प्रसाद रूप में सभी में बांटें और खुद भी ग्रहण करें। और इस जल को आप तुलसी के पौधे में या फिर यदि केले का वृक्ष है तो सबसे उत्तम है आप केले के वृक्ष में इस जल को जरूर सींचें। वार के दिन, वीरवार के दिन, थर्सडे वाले दिन पीला भोजन आप घर में अवश्य ही बनाएं। चने की दाल से बना हुआ कोई भी भोजन बना सकते हैं। बेसन की पकौड़ी बना लीजिए, बेसन की कढ़ी बना सकते हैं, बेसन के लड्डू बना सकते हैं या फिर बेसन का हलवा बनाकर आप इस दिन अवश्य ही ग्रहण करें। चने की दाल का भोजन करना इस दिन बहुत ही शुभ होता है। आप इस दिन चने की दाल का भोजन घर पर बनाएं, भगवान का भोग लगाकर सपरिवार ग्रहण करें। इससे भी गुरु महाराज जी की पूरी कृपा प्राप्त होती है।
अब हम बताते हैं मित्रों, इस दिन कौन से पांच काम हमें बिल्कुल भी नहीं करने चाहिए। वीरवार के दिन किसी को भी कर्ज नहीं देना चाहिए, किसी को उधार नहीं देना चाहिए। अगर आप कोई काम शुरू कर रहे हैं या कोई सामान खरीद रहे हैं, उसके लिए आप पैसे दे सकते हैं, लेकिन किसी को उधार या कर्ज नहीं देना चाहिए। इससे भी या तो आपका पैसा वापस नहीं मिलेगा और आपके धन में हानि होती है। तो इस तरह से गुरुवार के दिन किसी को भी कर्ज देने से हमें बचना चाहिए, कर्ज नहीं देना चाहिए। गुरुवार के दिन आप नई चीज़ वस्तु लाना चाहते हैं तो वो बहुत शुभ होता है। पैसों से खरीद कर आप कुछ लाते हैं वो बहुत शुभ होता है, लेकिन किसी को भी इस दिन कर्ज बिल्कुल भी ना दें। दूसरी चीज़ मित्रों, इस दिन करनी नहीं चाहिए, हमें नया चाकू, कैंची, धार वाली कोई भी चीज़ वीरवार के दिन खरीदनी नहीं चाहिए। इन सब चीज़ों को खरीदने से हमें गुरुवार के दिन बचना चाहिए। साथ ही इस दिन नेल कटर भी ना खरीदें, ना ही नेल्स काटें, ना ही स्त्रियां सिर धोएं, बाल धोएं, और पुरुषों को इस दिन शेविंग नहीं करनी चाहिए, हजामत नहीं बनानी चाहिए। ये सब चीज़ें तो हमें बहुत पता हैं, लेकिन कई बार हम गलती से चाकू या कैंची या नेल कटर खरीद लेते हैं वीरवार के दिन, तो ये सब चीज़ें वीरवार के दिन बिल्कुल भी नहीं खरीदनी चाहिए। किसी और दिन आप खरीद सकते हैं, लेकिन वीरवार के दिन इन तीनों चीज़ों को आपको बिल्कुल भी नहीं खरीदना है।
साथ ही फ्रेंड्स, वीरवार वाले दिन कोई भी कबाड़, बोतल, रद्दी, पेपर वगैरह भी घर से ना हटाएं, ये भी शुभ नहीं माना जाता। इस सामान को आप रख लीजिए, अगले दिन आप रद्दी को फेंक सकते हैं, हटा सकते हैं या रद्दी वाले को बेच सकते हैं, लेकिन वीरवार के दिन इन सब चीज़ों को नहीं हटाना चाहिए, इसे भी शुभ नहीं माना जाता।
फ्रेंड्स, वीरवार के दिन ये सब काम हमें ज़रूर करने चाहिए नियम से, इससे सभी परेशानियां दूर हो जाती हैं। और कुछ काम जो हमने आपसे शेयर किए बिल्कुल ना करें, आपके जीवन में स्वयं ही बदलाव आप महसूस करेंगे। आपको आज की हमारी यह जानकारी कैसी लगी? अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, वीडियो को शेयर भी करें। कमेंट में जय गुरु महाराज अवश्य लिखें।